नमस्ते my YouTube family, कैसे हैं आप सब? और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अभी मॉर्निंग का 5:30 हो रहा है और अब मैं रेडी कर रही हूँ अपनी बेटी के स्कूल के लिए लंच और ब्रेकफास्ट। तो आज मैं उसको लंच में बना के देने वाली हूँ शिमला मिर्च और पनीर की सब्जी। इसमें मैंने लाल शिमला मिर्च और पीली शिमला मिर्च भी ऐड की है, क्योंकि ये जो शिमला मिर्च है ना, इनका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है सब्जी बनाने में। और जब पनीर के साथ आप इनकी सब्जी बनाएं तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगती है। वैसे हरी शिमला मिर्च से भी ये सब्जी बनाई जाती है, पर मेरी बेटी को ना इस तरीके से ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो मॉर्निंग में मैं जो भी सब्जी बनाती हूँ कोशिश यही करती हूँ कि उसकी पसंद से बनाऊँ, ताकि उसको लंच भी वो इंजॉय करके खाए। और इसीलिए बस मैं यहाँ पे सारी तैयारी कर रही हूँ और सब्जी को फटाफट से मैं <laughs> रेडी कर रही हूँ, क्योंकि अब ना विंटर बहुत ज़्यादा होने लगी है। तो सुबह मॉर्निंग में जो भी टाइम होता है ना, वो पता ही नहीं चलता है कि कितनी जल्दी ख़त्म हो गया है। और पहले तो बेटी जो है वो 7 o'clock जाती थी, अब 7:30 पे जाती है, तो मुझे भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम मिल जाता है, वरना तो इतनी जल्दी जल्दी करना पड़ता है विंटर में, बहुत ही जल्दी जल्दी। एक तो हाथ भी जो है वो इतनी जल्दी जल्दी चलते नहीं है और टाइम भी बड़ी जल्दी निकल जाता है। सब्जी मैं रेडी कर लूँगी और आज ब्रेकफास्ट में भी मैं उसको सब्जी और पराठा ही देने वाली हूँ। और लंच में मैं रोल बना के पराठे के और उसके अंदर सब्जी भर के रोल बना के मैं रख देती हूँ, तो उसको वो अच्छे से खा लेती है। और यहाँ पे जो है मैं मॉर्निंग में ही फ्रेश आटा भी गूँथ के तभी मैं पराठे भी बनाती हूँ, रात के गुथे हुए आटे का पराठा नहीं बना के देती हूँ उसको। तो ये जो है मॉर्निंग में इतने सारे अगर आप काम कर लें तो बाकी फिर लंच में आपको ज़्यादा तैयारी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो बस फटाफट से मैं उसके लिए लंच पैक कर दे रही हूँ, क्योंकि अब बस उसका टाइम होने ही वाला है और बेटी चली जाएगी तब फिर उसके बाद हस्बैंड के साथ अब मैं डेली वॉक पर भी जा रही हूँ, क्योंकि जैसे कि आपको पता ही है कि 8 मंथ मेरा शुरू हो गया है, तो मुझे भी डेली वॉक पे जाना ही होता है। जैसे कि डॉक्टर ने बोला है कि आप ज़्यादा एक्टिव रहिए। अब वैसे ये जो मंथ होते हैं 8 और 9 के, इसमें हमें ज़्यादा एक्टिव रहना भी चाहिए, तो इससे जो नॉर्मल डिलीवरी है उसके काफ़ी चांसेस हो जाते हैं। और यहाँ पे जो है पराठे भी बन के रेडी हो गए हैं। और बेटी को बस में बैठाने के बाद मैं हस्बैंड के साथ वॉक पे आ गई हूँ। तो पहले मैं 15-20 मिनट्स जो है वो वॉक करती थी, अब मैं पूरा आधा घंटा अच्छे से वॉक करती हूँ। और उसके साथ ही मैंने ना कुछ और एक्सरसाइज भी ऐड करी हैं, जो कि आगे मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी। अच्छा, पहली जो एक्सरसाइज है वो यही सीढ़ियाँ चढ़ने और उतरने की एक्सरसाइज है। तो ये pregnancy में ये भी काफ़ी अच्छी एक्सरसाइज होती है। पहले मैं इसको सिर्फ 10 मिनट ही करती थी और फिर उसके बाद मैंने इसको थोड़ा सा बढ़ा दिया है, तो 15 या 20 मिनट्स के लगभग मैं कर लेती हूँ, क्योंकि ये भी काफ़ी लंबा टाइम हो जाता है, इतना बार बार सीढ़ियाँ चढ़ना उतरना काफ़ी मुश्किल हो जाता है मेरे लिए भी। तो बस कोशिश यही करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा मैं कर सकूँ। और बस फिर यहाँ पे जैसे ही वॉक ख़त्म हो जाएगी उसके बाद फिर मैं घर पहुँच जाऊँगी। घर पहुँचने के बाद जो भी बैठ के एक्सरसाइज होती है मैं फिर वो करती हूँ। और तो यहाँ पे सबसे पहले मैं कर रही हूँ बटरफ्लाई वाली एक्सरसाइज, और ये तो मैं आपके साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। और इसके अलावा एक एक्सरसाइज मैं और भी अब करने लगी हूँ, तो वो भी मैं अभी आपके साथ शेयर करूँगी। एक्सरसाइज है वो डॉक्टर ने ये वाली बताई है कि आप किसी भी चेयर या किसी भी चीज़ का सहारा लेके आप इस तरीके से उठिए और बैठिए। तो ये भी एक्सरसाइज जो है वो 8 मंथ में आप शुरू कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी रहती है ये भी एक्सरसाइज। और लगभग पहले मैं जो है वो 20 ही अप डाउन करती थी और अब मैं जो है लगभग 50 तक मैं करने लगी हूँ। तो धीरे धीरे आप बढ़ाएं, एक बार में आप इतने सारे ना करें तो वरना फिर पैरों में काफ़ी दर्द होने लगता है। और बस इसी तरीके से मैं एक्सरसाइज इतनी ही करती हूँ अभी मैं। और उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ फ्रूट्स। वैसे मैं नारियल पानी पी लेती हूँ, पर आज नारियल पानी नहीं था, तो जो भी घर में मतलब होता है उसी हिसाब से मेरा रूटीन रहता है। और फ्रूट्स भी नहीं होते हैं तो मैं दूध पी लेती हूँ, दूध या फ्रूट्स या फिर नारियल पानी। एक्सरसाइज करने के बाद मैं तुरंत ले लेती हूँ, क्योंकि मुझको काफ़ी तेज़ फिर भूख लगने लगती है इसलिए। और फ्रूट्स खाने के बाद फिर हस्बैंड ने बोला कि कुछ ब्रेकफास्ट में बना लो, तो ये आज मैं जो बना रही हूँ ये पीली मटर की चाट है, जो कि खाने में काफ़ी अच्छी लगती है, मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद है इस समय। तो मेरा भी 2-3 दिन से ना बहुत ज़्यादा मन कर रहा था, तो इसलिए मैंने रात में ही इसको भिगो के रख दिया था। और पहले मैं इसको कर लूँगी बॉयल और उसके बाद फिर इसको रेडी करूँगी। तो आप चटपटी जैसी भी चाहें आप घर पे बना के और खा सकते हैं, तो काफ़ी हेल्दी भी रहती है। अच्छा, मार्केट की खाओ ना तो उतना मज़ा नहीं आता है, और घर में तो आप कैसे भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको बना के रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये बॉईल हो गई है, इसमें बस प्याज आप डालिए और इमली की चटनी डालिए। अगर आप हरी चटनी डालना चाहते हैं हरी चटनी भी डाल सकते हैं इसमें, और थोड़े से मसाले डाल के आप इसको एंजॉय करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो मुझे तो ये बहुत ही पसंद है। अच्छा, किस किस को पसंद है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ब्रेकफास्ट करने के बाद मैं फिर थोड़ा सा आराम मैंने किया और उसके बाद फिर घर की क्लीनिंग ख़त्म करके फिर मैं नहाने के लिए चली गई थी और नहा धो के जब मैं आई ना तो मुझे याद आया कि घर में जो है धनिया पाउडर ख़त्म हो गया है, तो आज मैं यहाँ पे अपना धनिया पाउडर रेडी कर रही हूँ। अच्छा, कुछ जो मसाले होते हैं ना वो मैं घर में ही रेडी कर लेती हूँ, उन्हें पिसे हुए मैं मार्केट से नहीं लेके आती क्योंकि उनमें ना खुशबू इतनी अच्छी ज़्यादा नहीं होती है। और बहुत ज़्यादा धनिया पाउडर भी मैं पीस के नहीं रखती हूँ, लगभग 20 या 25 डेज़ तक बस चले इतना ही मैं उसे पीस के रखती हूँ, ताकि खुशबू है ना उसमें रहनी चाहिए। जब आप सब्जी में डालें ना तो धनिया पाउडर की बहुत ही अच्छी खुशबू आनी चाहिए। तो बस इतना ही मैं उसको पीस के रखती हूँ। और उसके साथ ही यहाँ पे मैं हरे धनिया की चटनी भी रेडी कर रही हूँ, जो कि इस टाइम मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो जैसे ही 2 या 3 दिन में ही ख़त्म हो जाती है ना तो मैं उसको भी तुरंत ही बना लेती हूँ। और आजकल धनिया भी ना बड़े अच्छे आ रहे हैं, तो हरे धनिया और मिर्च और टमाटर मिक्स करके चटनी बनाई है तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो जब तक धनिया यहाँ पे थोड़ा सा रोस्ट होगा तब तक मैं इधर हरा धनिया जो है उसको भी रेडी कर लेती हूँ। अच्छा, हरा धनिया जो सूखा धनिया है उसको आप थोड़ा सा रोस्ट करके पीसिए तो उसकी खुशबू ना बहुत ही अच्छी आती है। और बस पहले मैं जो धनिया है जिसको मैंने रोस्ट किया है उसको पीस के मैं रेडी कर लूँगी और उसके बाद फिर चटनी भी पीस के रेडी कर लेती हूँ। लंच में मैंने कुछ और नया नहीं बनाया है। मॉर्निंग की जो मैंने आपको सब्जी दिखाई थी पनीर और शिमला मिर्च की, तो वही मैं लंच में भी खाने वाली हूँ। और बस साथ में होगी हरे धनिया की चटनी। तो यहाँ पे धनिया पाउडर जो है वो रेडी हो गया है, पर अभी ये थोड़ा गर्म है, जब ठंडा हो जाएगा तो इसको किसी कंटेनर में भर के मैं रख लूँगी। और अब मैं यहाँ पे पीसने लगी हूँ हरे धनिया की चटनी। यहाँ पे देखिए लंच जो है वो मैंने रेडी कर लिया है। तो 2 रोटी हैं, साथ में है पनीर और शिमला मिर्च की सब्जी, हरे धनिया की चटनी और साथ में आम का अचार। और सैलेड में आज जो मैं ले रही हूँ वो है चुकंदर और गाजर। तो बस आज का जो लंच है वो कुछ इस तरीके का ही है।
अच्छा, लंच मैंने कर लिया है। लंच के बाद फ्री होके मैं अब यहाँ पे देखिए लड्डू बनाने जा रही हूँ। तो ये विंटर के बहुत ही स्पेशल लड्डू हैं। तो सबसे पहले मैं ये बता देती हूँ आपको कि मैंने इसके लिए क्या क्या लिया है। तो यहाँ पे ये काजू हैं और बादाम हैं। काजू थोड़े से हैं, बादाम इसमें ज़्यादा हैं। और उसके साथ ही ये है मिश्री। मिश्री आप जानते हैं जो धागे वाली मिश्री होती है ना, ये वो है। तो इसमें मैं ना ही चीनी का यूज़ करूँगी और ना ही गुड़ का यूज़ करूँगी। तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनने वाले हैं। साथ ही यहाँ पे ये है गेहूं का आटा और ये है गाय का शुद्ध देसी घी जो कि घर का बना हुआ है। तो इन लड्डुओं में ना गाय का ही घी पड़ता है।
और यहाँ पे ये सूखा नारियल है, इसे मैंने कद्दूकस कर लिया है। थोड़ी सी इसमें बारीक वाली जो सौंफ होती है ना वो भी जाती है। और ये देखिए, ये है बहुत ही स्पेशल और इन लड्डुओं की जान बोलिए तो ये बहुत ही ज़रूरी होता है जो कि इन लड्डुओं में डाली जाती है, जिसे सफ़ेद मिर्च और दक्षिणी मिर्च के नाम से जानी जाती है ये। और विंटर के लड्डुओं में जब आप इसे डालते हैं ना तो ये लड्डू बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और लाभदायक हो जाते हैं। और ये किस लिए मैं बना रही हूँ ये मैं आपको वीडियो में आगे बताऊँगी। बाकी इस रेसिपी की अगर आप फुल रेसिपी देखना चाहते हैं, इन सब चीज़ों का जो भी मेज़रमेंट है वो आप प्रॉपर देखना चाहते हैं, तो उसके लिए आप मेरे दूसरे रेसिपी चैनल यानी कि दीप्ति मिश्रा किचन पर जा सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर भी मेरे इन लड्डुओं की रेसिपी जो है वो बहुत ही ज़्यादा लोगों ने पसंद भी किया है। तो मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी जाइए और इन लड्डुओं का लाभ भरपूर उठाइए। और ये विंटर के बहुत ही स्पेशल लड्डू हैं और मैं हर साल विंटर में ये इन्हें ज़रूर ही बनाती हूँ। और सर्दी जुकाम और भी बहुत सारी बीमारियाँ हैं जो कि इनसे दूर रहती हैं। तो प्रॉपर तरीके से मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगी कि ये स्पेशली मैं किस लिए बना रही हूँ लड्डू। अच्छा, लड्डू का जो मिश्रण है ये मैंने बना के रेडी कर लिया है, पर ये अभी ना बहुत ज़्यादा गर्म है। और जो मिश्री मैंने आपको दिखाई थी ना, उसको मैंने मिक्सी में पीस लिया है। जैसे ही ये मिश्रण ठंडा हो जाएगा तभी मैं इसमें मिश्री का जो ये पाउडर है इसको इसमें मिक्स कर दूंगी और फिर उसके बाद लड्डू बना के तैयार कर लूँगी।
अच्छा, जो लोग मेरे डेली ब्लॉग देखते हैं ना तो उन्हें ये पता है कि मेरी बेटी जो है वो चश्मा लगाती है। तो लगभग 5 साल की थी तब से मेरी बेटी चश्मा लगा रही है और उसकी आंखों के लिए ये लड्डू बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। इसीलिए हर विंटर में उसके लिए ये लड्डू बनाती हूँ, क्योंकि इस लड्डुओं में मैंने जो है दक्षिणी मिर्च डाली है, ये आंखों के लिए ही बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और विंटर में अगर आप इन लड्डुओं को खाते हैं तो इनके बेनिफिट्स आपको बहुत ही ज़्यादा मिलते हैं और ये गर्म भी होते हैं तो बच्चे जो हैं वो इनको आसानी से पचा सकते हैं। तो बस आपको डेली एक ही लड्डू ये खाना होता है और इसीलिए मैं हर विंटर में लगभग 2 महीने के जो विंटर होते हैं उसमें लड्डू बना के रख देती हूँ, तो उसको डेली एक देती हूँ और ये हर विंटर में वो लड्डू खाती है। तो ये उसके आँखों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहते हैं। अगर आप चाहें तो अपने बच्चों के लिए भी आप लड्डू की रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं, पर ये pregnancy के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते हैं क्योंकि ये काफ़ी गर्म होते हैं। तो अगर मैं इन लड्डुओं को खाऊंगी ना तो ये मुझे नुकसान भी दे सकते हैं। पर हाँ, आफ्टर डिलीवरी ये लड्डू बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हो रहते हैं। जैसे आपके सर दर्द हो रहा हो या फिर आप आंखों की रोशनी भी जो कम हो जाती है ना वो भी कम नहीं होती है, तो आप इन्हें आफ्टर डिलीवरी खा सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा उस टाइम फ़ायदेमंद रहेंगे।
और इसके साथ ही ये ब्लॉग मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ और मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye and take care.